भाई ये क्या कर रहा है तू? बाल सेट कर रहा हूँ ब्रो। अबे लेकिन ये तो तूने बड़े गीले गीला सा स्टाइल बना लिया है, क्लासी नहीं लग रहा बिल्कुल भी। अबे यार वो पता है मेरे को, वो अजीब सी वेट लुक आ गई है यार, मेरे को थोड़ी सी ना सॉफ्ट सी लुक चाहिए थी, लेकिन ये हो गया, क्या करूँ? अरे तो उसके लिए करेक्ट प्रोडक्ट होता है ना, मैट फिनिश वाला। हाँ ये बात सही है, मेरे को प्रोडक्ट्स के बारे में उतना ज़्यादा नहीं पता, तो इसलिए ये वीडियो देखते हैं। Transition. What's up bro, welcome welcome back to BeyourbEst. मैं हूं san kalra and आज के वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा hairstyling product यूज करना है अपनी नीड के लिए। अब आपको जिस टाइप का स्टाइल बनाना है, आपको वो स्टाइल कहां पे लेके जाना है, आपके बालों का टाइप क्या है, इन सब के हिसाब से आपके लिए सही स्टाइलिंग प्रोडक्ट अगर आपको जानना है तो सारे पॉइंट्स प्लीज बहुत ध्यान से सुनना और एंड तक देखना वीडियो। एंड वीडियो में कहीं ना कहीं एक गिव अवे भी छुपा हुआ है, तो बहुत ध्यान से देखना video. And to be your best in looks and personality, अभी सब्सक्राइब करो for 3 new videos every week. And हाँ, नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। देखो hairstyling प्रोडक्ट का बेसिक काम होता है कि आपके बालों पे जब आप वो लगाओ तो आपके बाल किसी एक डिजायर्ड तरीके की शेप और लुक में आ जाए। लेकिन अब स्टाइल के पीछे इतना भी मत भागना कि आप रोज रोज कोई ना कोई प्रोडक्ट लगा रहे हो अपने बालों में, क्योंकि जनरली इन प्रोडक्ट्स में कुछ ना कुछ केमिकल्स होते ही हैं। देखो केमिकल्स कुछ बुरा नहीं है, बट एकदम जो डेंजरस हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो नहीं होने चाहिए। जैसे कुछ कंपनीज ना आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस डाल देती हैं, सल्फेट्स, पैराबेंस डाल देते हैं, ये सारे कुछ केमिकल्स होते हैं जो गंदे होते हैं, लेकिन सारे केमिकल्स गंदे नहीं होते। और यार इतना मत घुसो उसके इंग्रेडिएंट्स के अंदर जितना बाकी यूट्यूबर आपको बोलते हैं कि एक एक चीज पढ़ लो। इतने आपको केमिकल्स, नॉर्मल केमिकल से डरने की जरूरत नहीं है।
It is time to throw these toxic products away as I share with you the natural hairstyling products.
आप जब लगा रहे हो प्रोडक्ट अपने बालों पे, वो 3 4 5 6 घंटे लगाओगे, उसके बाद आके बस आपको अपने बालों को वॉश जरूर कर लेना है। इतनी कम देर के लिए कोई भी ऐसा प्रोडक्ट लगाने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपके बालों में। यार hairstyling प्रोडक्ट से बाल उन लोगों के झड़ते हैं जो कि पूरा पूरा दिन लगाए रखते हैं, रात को बिना धोए सो जाते हैं और हफ्ते में हर दिन लगाते रहते हैं। अगर आप हफ्ते में एक ही बार hairstyling प्रोडक्ट लगा रहे हो या मैक्सिमम 2 बार लगा रहे हो एंड रात को सोने से पहले वॉश भी कर रहे हो एंड साथ में अपने बालों का ध्यान भी रख रहे हो हफ्ते में 1 या 2 बार ऑयलिंग करके, तो आपके बालों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उन hairstyling प्रोडक्ट से। तो hairstyling प्रोडक्ट शुरू करते हैं। सबसे पहला होता है जेल। यार जेल का जो होल्ड होता है ना, होल्ड का मतलब है कि आपके बालों को वो कितना रोक के रख रहा है, बहुत हाई होता है। और जेल में शाइन भी नेक्स्ट लेवल की आती है। शाइन का मतलब कितनी चमक है। लेकिन आपको मैं ये भी बता दूं कि जेल सबसे घटिया hairstyling प्रोडक्ट होता है। एक तो जब आप जेल लगा लोगे तो आपके बाल एकदम ऐसा रॉक सॉलिड हो जाएंगे, पत्थर जैसे बन जाएंगे। उसके बाद उसमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं बचेगी। आपने अगर हाथ वाथ मार दिया तो आप एक्चुअली हिला भी नहीं पाओगे बालों को, एंड इसी की वजह से आपके बाल टूटने का डर बढ़ेगा। एंड स्पेशली अगर आपके बाल थिन है मेरी तरह, तो जब आप जेल लगाओगे तो आपका स्कैल्प बहुत ज्यादा दिखेगा और बाल ना ऐसे पहाड़ पहाड़ से बन जाएंगे। ऊपर से जेल के ना फ्लेक्स बन जाते हैं, मतलब वो डैंड्रफ जैसा दिखना शुरू हो जाता है थोड़े टाइम बाद। मतलब अगर आप बहुत महंगा जेल कोई ले रहे होगे तो उसमें ऐसा नहीं होगा, बट बेसिक जितने जेल्स होते हैं वो लगाने के बाद उसके फ्लेक्स बन जाते हैं। अब क्योंकि जेल वाटर बेस्ड होते हैं, ऑयल बेस्ड नहीं होते, तो इसलिए इनको लगाने के बाद इनको निकालना बहुत आसान होता है। बस पानी मारोगे और थोड़ा सा कंडीशनर लगा लोगे, सब हट जाएगा। बट अब वही है कि इसके अंदर अल्कोहल का कंटेंट इतना ज्यादा होता है, मतलब पीने वाली दारू नहीं, इन जनरल अल्कोहल का कंटेंट इतना ज्यादा होता है कि ये आपके बालों को बहुत ज्यादा ड्राई कर देते हैं। और स्पेशली अगर आप कोई बजट वाले, मतलब सस्ते वाले भी ले रहे हो, अगर ऐसे 300 350 तक के भी ले रहे हो, वो सारे जेल तो बिल्कुल बर्बाद होते हैं, आपके बालों को बहुत हार्म करेंगे। तो जेल सिर्फ उनको यूज करना चाहिए जिनके बाल एकदम थिक है, मोटे घने बाल हैं, एंड अगर आप किसी ऐसी टाइप की ओकेजन पे जा रहे हो जहां पे आपको बहुत next level strong hair style चाहिए डेली लाइफ में, जैसे कॉलेज वगैरह जाना या फिर डेली ऑफिस वगैरह जाना, उनके लिए आपको नहीं यूज करना चाहिए जेल। नेक्स्ट hairstyle product है pomade. यार pomade होती है थोड़ी वैक्स जैसी फील होने वाली और जेल जैसी भी, मतलब बीच की होती है थोड़ी सी। pomade देखो दिखने में और यूज वगैरह करने में थोड़ी वैक्स जैसी ही लगेगी, कभी कभी थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट सी होती है, लेकिन इसकी बेस्ट बात यह है कि ये जेल की तरह आपके बालों को एकदम ही ऐसा पॉइंटी सा नहीं कर देती, लेकिन तब भी शाइन जरूर देती है। pomade का होल्ड अच्छा होता है, साथ में जो शाइन देती है वो क्लासी वाली शाइन देती है। तो इसीलिए अगर आप किसी फॉर्मल टाइप के फंक्शन पे जा रहे हो, जैसे वेडिंग हो गई या फिर ऑफिस का कोई बड़ा इवेंट हो गया, तब आप pomade यूज करो। pomade को यूज करना भी बहुत आसान है, वही अपने डैम्प हेयर पे आप आराम से pomade लगा लो और उसके बाद एक अगर आप ब्रश यूज करना चाहो ब्रश भी यूज कर सकते हो और हेयर ड्रायर से अपने बाल सेट कर लो। pomade में आपको फ्लेक्सिबिलिटी भी मिलती है थोड़ी सी कि आपने एक बार लगा लिया, कोई स्टाइल बना के चले गए, तो उसके बाद आप थोड़े से बाल साइड वाइड भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि एकदम रॉक सॉलिड पत्थर जैसे बन गए बाल। अब यार pomade भी ऑयल बेस्ड भी आती है और वाटर बेस्ड भी आती है। तो देखो ये एक्चुअली और भी बहुत सारे हेयर प्रोडक्ट्स में होता है, ऑयल बेस और वाटर बेस। वाटर बेस्ड का ये फायदा है कि वो आपकी बालों से जल्दी निकल जाते हैं। तो समझो आप पार्टी से घर वापस आए, उसके बाद आप फटाक से अपने बालों को पानी से भी धोगे ना, आपका वाटर बेस्ड वाला प्रोडक्ट निकल जाएगा। लेकिन वाटर बेस्ड वाले में अल्कोहल कंटेंट भी होता है जो कि आपके बालों के लिए उतना अच्छा नहीं है, तो ऑयल बेस्ड वाले आपके बालों के लिए बेटर होते हैं। लेकिन अब ऑयल बेस्ड में यही दिक्कत है कि उनको निकालने में दिमाग खराब हो जाता है, मतलब आपको शैम्पू करना ही पड़ेगा अच्छे से। यार pomade यूज होता है थोड़े से ज्यादा सेट टाइप के hairstyles के लिए, जैसे कि पॉम्पडोर। तो अब इस चीज से आप खुद के लिए सोचो कि आप कौन सा बेस लेना चाहते हो। नेक्स्ट है सबसे फेमस hairstyling product, वो है वैक्स या फिर मतलब क्ले, दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं। देखो वैक्स सबसे ज्यादा फेमस इसलिए क्योंकि ये डेली कैजुअल टाइप का स्टाइल देता है आपको, मतलब ये ना एकदम सटाक जो ऐसे वाला स्टाइल नहीं देता, ये थोड़ा सा मेसी, थोड़ा सा फन टाइप का स्टाइल देता है। तो जितने भी कैजुअल hairstyles हैं जैसे कि क्विफ वगैरह हो गए, मेसी क्विफ हो गए, उन सब में आप इसको बहुत अच्छे से यूज कर सकते हो। वैक्स की एक बहुत बढ़िया बात यह भी होती है कि आपने समझ लो वैक्स लगा के ना कोई hairstyle बना लिया, उसके बाद आप थ्रू आउट the day अपने बालों में हाथ मार सकते हो, आपको कोई टेंशन नहीं होगी कि यार बाल में हाथ नहीं मार पा रहे, क्योंकि ये ना बहुत ज्यादा रीस्टाइलेबल भी होता है कि आपने एक स्टाइल बना लिया थ्रू आउट the day और शाम को आप थोड़ा सा हाथ मार के साइड भी कर लोगे तो वो साइड में भी सेट हो जाएंगे। वैक्स की मेरे को जो बेस्ट बात लगती है वो ये है कि ये सारे हेयर टाइप्स के लिए। अब देखो जो हमने pomade और जेल की बात करी वो थिन हेयर वाले नहीं यूज कर सकते क्योंकि उसमें ना आपका स्कैल्प बहुत ज्यादा दिखेगा। वैक्स में आपका स्कैल्प उतना नहीं दिखता क्योंकि ये बालों को थोड़ा सा ड्राइश लुक देता है, थोड़ा मैट लुक देता है, शाइनी नहीं होता है। अब वैक्स का होल्ड भी अच्छा होता है, not the best, लेकिन काफी अच्छा होता है, मैक्सिमम लोगों के बाल बन जाएंगे वैक्स से। देखो मैं तो जनरली वैक्स यूज करता हूँ और वैक्स मेरा फेवरेट है, स्पेशली क्योंकि मेरे थिन हेयर है, मतलब अभी तो मैंने क्रू कट करवाया हुआ है तो उतना यूज नहीं होता, बट आपने पहले मेरे जितने भी स्टाइल्स देखे हैं चैनल पे वो सारे वैक्स से बने हैं। अब वैक्स इतना ज्यादा इसलिए मुझे क्यों पसंद है और बाकियों को भी इतना ज्यादा इसलिए क्यों पसंद है क्योंकि अब वैक्स जैसे कॉलेज वगैरह में डेली भी जा रहे हो ना, समझ लो आपकी क्रश आने वाली है आज, तो आप उसके सामने भी लगा के जा सकते हो, ऐसा नहीं लगेगा कुछ स्पेशल करके आए हो, बट आप अच्छे भी लगोगे। अब वैक्स में भी सेम चीज होती है, ऑयल बेस्ड भी होते हैं, वाटर बेस्ड भी होते हैं, उनका डिफरेंस मैं आपको बता ही चुका हूं, तो आप अपने हिसाब से सोच सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से वाटर बेस्ड ना ऑयल बेस्ड से इतने ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं क्योंकि ऑयल बेस्ड में आपका इतना दिमाग खराब होगा। मेरे पास एक क्रेव्स कंपनी का है, वो फुल नेचुरल है, ठीक है, उसमें कोई केमिकल्स भी नहीं है, तो बालों की हेल्थ के लिए परफेक्ट है, उससे बेटर कुछ भी नहीं है। और ये वो जो आपका फिट ट्यूबर है उसने भी क्रेव्स रिकमेंड किया हुआ है, मैंने रिसेंटली देखा। लेकिन यार क्रेव्स उसने मुझे लगता है बिना यूज करे रिकमेंड करा होगा, क्योंकि अगर आप क्रेव्स यूज कर लो स्पेशली विंटर्स में, उसको आप जार में से निकाल ही नहीं पाओगे, इतना दबा दबा के निकालना पड़ेगा और उसे हाथ में आप घिसते ही रह जाओगे पूरा दिन, वो इमल्सिफाई मतलब कि फैलता ही नहीं है। एंड एक बार उनको बालों में लगा लिया तो ठीक है, अच्छा होल्ड देता है, लेकिन भाई उसके बाद उसको बालों से निकालना इतना मुश्किल है आप सोच नहीं सकते। मतलब ये ऑर्गेनिक ऑयल बेस्ड वाले प्रोडक्ट्स इतने ज्यादा हार्ड होते हैं, मतलब they are harder than my when I have with my girl. अबे सेंसर क्यों किया? मैंने बोला था it's harder than my spoon when I have lunch with my girl. Anyway आगे चलते हैं। अच्छा by the way give away का क्वेश्चन ये है जो आपको मेरे को कमेंट्स में आंसर करना है कि आपका फेवरेट hairstyle या एक्चुअली आपका अभी क्या hairstyle है, अभी का अपना hairstyle बताओ। नेक्स्ट आते हैं कुछ लेसर नोन प्रोडक्ट्स जैसे कि हेयर क्रीम। अब हेयर क्रीम ना बहुत कम लोग यूज करते हैं क्योंकि इसका फंक्शन सिर्फ इतना होता है कि आपके बालों को डीफ्रिज कर देगा। मतलब अगर आपके बहुत ज्यादा वेवी या फिर कर्ली बाल हैं तो उनको थोड़ा सा उनमें से फ्रिज हटा देगा और आपको बहुत ज्यादा नेचुरल सी लुक देगा। तो ये आप तब यूज कर सकते हो अगर आपके बहुत लंबे बाल हैं और आपको बस थोड़ी सी वॉल्यूम ऐड करनी है, थोड़ी सी फ्रिज हटानी है। एक्चुअली फ्रिज का मतलब है वो कर्लीनेस, वेवीनेस जो साथ में से एंटेंगल होते हैं। या अगर आपके नॉर्मल मीडियम लेंथ के बाल हैं तो आप क्रीम को as a pre styler use कर सकते हो। प्री स्टाइलर का मतलब एक्चुअल प्रोडक्ट लगाने से पहले थोड़ी सी क्रीम लगा लोगे तो थोड़ी सी क्रीम हो जाएगी, थोड़ा सा नेक्स्ट प्रोडक्ट हो जाएगा, तो आपके बालों का होल्ड बहुत अच्छा होता है। मेरे हिसाब से क्रीम खरीदना वेस्ट ऑफ मनी है। वैसे तो लोग हेयर सीरम को भी as a pre styling product use करते हैं। अब हेयर सीरम वैसे कोई स्टाइलिंग प्रोडक्ट नहीं है, लेकिन हेयर सीरम से ना मतलब जो थोड़ी सी ऑयल टाइप की चीज होती है उससे आपके बालों में थोड़ी सी शाइन आ जाती है। तो वो थोड़ी सी शाइन अगर सीरम से आ गई तो उसके बाद आप वैक्स भी लगाओगे तो आपको शाइन वाली दिक्कत नहीं होगी। बट हाँ, हेयर सीरम भी आप प्री स्टाइलिंग के लिए डेफिनेटली यूज कर सकते हो। एक और ऐसा प्रोडक्ट जो पता नहीं क्यों लोग यूज करते हैं, वो आजकल चल रहा है स्पाइडर वेब। स्पाइडर वेब बिल्कुल यूजलेस प्रोडक्ट है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूं। अब वैसे है तो वो एक अच्छा स्टाइलिंग प्रोडक्ट, नो डाउट, उससे बाल अच्छे सेट होते हैं, लेकिन स्पाइडर वेब का जो अप्लाई करने का तरीका है ना, उससे बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि वो आपके स्कैल्प पे जाके सेटल हो जाए, और स्कैल्प पे कोई भी प्रोडक्ट लगना बहुत बुरी बात है। जिनके थिन हेयर है उनको तो बहुत ज्यादा दिक्कत होगी स्पाइडर वेब से, प्लीज मत यूज करना। अब ऐसे ही एक और प्रोडक्ट जो कि मुझे पर्सनली कुछ खास नहीं पसंद बट काफी लोगों को पसंद आता है, वो है मूस। वो है मूस। अब जो आपके बालों में मूस वाला होल्ड, सिद्धू मूस वाला होल्ड, आपके बालों में जो मूस वाला होल्ड आता है वो एवरेज होता है, ठीक है, कुछ खास अच्छा होल्ड नहीं आता, लेकिन आप इसको प्री स्टाइलिंग के लिए यूज कर सकते हो क्योंकि आपके बालों में फैलना काफी आसान होता है। बेसिकली मूस क्या करता है, कोई खास स्टाइलिंग में हेल्प नहीं करता, लेकिन आपके बालों को ना थोड़ा सा थिक दिखाता है, तो बहुत ज्यादा वॉल्यूम ऐड हो जाती है आपके बालों में। बस ध्यान रखना, माना कि मूस आसान है लगाना तो उसका मतलब ये नहीं है कि ड्राई बालों पे लगा लो, उसको थोड़े से डैम्प बालों पे ही लगाना। और अगर आप सिर्फ मूस लगा लोगे, जो कि आपको सिर्फ तभी करना चाहिए अगर आपके बाल काफी लंबे हैं, तो आपके बाल बहुत नेचुरली स्टाइल लगेंगे। मूस में भी मुझे ये दिक्कत लगती है कि यार मूस क्योंकि फैलना ज्यादा आसान होता है तो यार देखो स्कैल्प पे भी जा ही सकता है, इसलिए मैं पर्सनली यूज नहीं करता। नेक्स्ट hair styling product जो कि I think मेरा one of the absolute favourites है, एक्चुअली जो आप नेक्स्ट बता रहा हूँ और उसके बाद वाला, ज्यादा लोगों को नहीं पता होता, तो आपको इस वीडियो में पता चल रहा है कि ये कितनी नेक्स्ट लेवल काम की चीज है। तो वो है एक वॉल्यूमाइजिंग पाउडर। अगर आपको बाल खड़े करके नहीं जाना तो क्या जरूरत है वैक्स, क्ले, जेल, pomade लगाने की। वॉल्यूमाइजिंग पाउडर आपके बालों में एक वॉल्यूम ऐड करता है और आपके बालों को थोड़ा सा पफी दिखाता है। बट ये सिर्फ थोड़ी सी मेसी लुक्स के लिए और थोड़ी सी वॉल्यूम वाली लुक्स के लिए। बेसिकली वॉल्यूमाइजिंग पाउडर ना आपके बालों के ऑयल्स के साथ रिएक्ट करता है, उसके अंदर केमिकल्स बेसिकली, और वो उस एरिया को ड्राई कर देते हैं और थोड़ा सा टेक्सचर ऐड कर देते हैं वहां पे। तो अगर आपका hairstyle थोड़ा फ्रिंजेस टाइप का है, जैसा ये आगे से ऐसे फ्रिंजेस निकले हुए हैं, या क्रॉप कट है, या फिर क्रू कट करवाया हुआ है आपने मेरी तरह, तो उन हेयर स्टाइल्स के लिए बहुत अच्छा होता है वॉल्यूमाइजिंग पाउडर। क्योंकि अगर मैंने अपनी अभी के हेयर कट में वॉल्यूमाइजिंग पाउडर नहीं डाला होता तो एकदम ऐसे फ्लैट, मतलब चपटे से बाल लगते। और वॉल्यूमाइजिंग पाउडर की बेस्ट बात यह है कि इतना आसान है इसको अप्लाई करना, आपको कुछ प्रोडक्ट लेके हाथ पे नहीं घिसना है, डायरेक्ट पाउडर है, बालों में छिड़क लो। और इसको उतारना भी उतना ही आसान है, सिर्फ आपको वाटर से वॉश करना है, सारा हट जाएगा। बट हाँ, क्योंकि ये इतना बढ़िया प्रोडक्ट है तो ये बाकी प्रोडक्ट से थोड़ा सा महंगा होता है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, लेकिन बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट है। ऐसा ही एक और प्रोडक्ट जो कि ऑलमोस्ट सेम काम करता है, जो मैं बहुत रिसेंटली डिस्कवर किया है, शायद कुछ महीने पहले ही, वो है सी सॉल्ट स्प्रे। भाई सी सॉल्ट स्प्रे लिटरली ऐसा लगता है कि आप सी वाटर के अंदर अपना सर मार के आए हो, क्योंकि वो नमकीन स्प्रे ही है जो कि आपके बालों को थोड़ा सा क्रंची और थोड़ा सा मेसी सा लुक देती है, मतलब ऐसा बीच लुक टाइप, तभी इसका नाम सी सॉल्ट स्प्रे है मुझे लगता है। और सी सॉल्ट स्प्रे भी इतनी आसान है लगाना, मतलब आपको कुछ हाथों पे मलना नहीं है, डायरेक्ट स्प्रे करना है बालों में, that's it. तो मेसी हेयर स्टाइल्स के लिए, जिनके स्पेशली बाल थोड़े से फ्लैट हैं या थिन हेयर हैं, उनको थोड़ा सा वॉल्यूम भी ऐड करना हो तो वॉल्यूमाइजिंग पाउडर और सी सॉल्ट स्प्रे बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स हैं। लेकिन अब आते हैं सबसे घटिया hairstyling product पे। मतलब घटिया इसलिए क्योंकि ये एक तो बालों को हार्म इतना ज्यादा करता है, इतना ज्यादा हार्म करता है, और ऊपर से मतलब मुझे तो बहुत गंदा लगता है प्रोडक्ट हेयर स्प्रे। अभी ये पता ही है काफी लोगों को कि यार हेयर स्प्रे ही ऐसी चीज है जो कि आपकी hairstyling के बाद पूरे hairstyle को लॉक करती है। मतलब आपने एक बार बाल बना लिए, उसके बाद स्प्रे मारोगे तो वो स्टाइल वैसे का वैसा रहेगा। हेयर स्प्रे से ये भी होता है कि बाल फ्रिजी नहीं होते, मतलब ऐसा नहीं होता कि आपने hairstyle करे और टक करके कोई एक बाल निकल के बाहर आ गया, वो सब नहीं होता। हेयर स्प्रे लगाओगे तो वो सब नहीं होगा। बट हेयर स्प्रे की सबसे गंदी बात यह है कि एक तो कोई भी ऐसी हेयर स्प्रे नहीं है जिसके अंदर केमिकल्स बहुत सारे ना हो, और हेयर स्प्रे की ये बात सबसे गंदी हो जाती है कि वो आपके स्कैल्प तक जरूर पहुंचती है, क्योंकि यार स्प्रे है ना तो वो स्कैल्प तक पहुंचती पहुंचती है। तो आप हेयर स्प्रे यूज कर सकते हो, लेकिन बहुत रेयरली, मतलब कोई बड़ा इवेंट है सिर्फ तब, जैसे कि महीने में एक बार या 2 महीने में एक बार। अब hairstyling के प्रोडक्ट्स तो मैंने आपको बता दिए, लेकिन hairstyling के जो दो सबसे इंपॉर्टेंट टूल्स हैं उसमें पहला है हेयर ड्रायर। हेयर ड्रायर का आप कहोगे तो मैं एक अलग से वीडियो भी बना दूंगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट सुन लो हेयर ड्रायर के बारे में। हेयर ड्रायर का मतलब ब्लो ड्रायर, मतलब जैसे कि आप अपने बालों को, जैसे मम्मी अपने बालों को सुखाती है ना, वो जो गन जैसा दिखता है उसके अंदर से हवा निकलती है तो बाल सूखते हैं, वो हेयर ड्रायर का कहोगे तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट उसका समझ लो कि हेयर ड्रायर की हीट सेटिंग कम से कम रखनी है और एयर सेटिंग ज्यादा से ज्यादा रखनी है। मतलब कि अगर आप ऐसा हेयर ड्रायर ले लोगे जो कि बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, मतलब बहुत फोर्स से हवा छोड़ता है, तो उसमें आप हीट सेटिंग कम कर पाओगे। मतलब ठंडी हवा में भी अगर तेज हवा है तो आप अपने बालों को अच्छे से स्टाइल कर पाओगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है यार, क्योंकि गर्म हवा से आपके बालों का मॉइस्चर हट जाता है, कुछ ज्यादा ही बिल्कुल स्ट्रिप ऑफ कर देता है मॉइस्चर, और आपके स्कैल्प पे भी गर्म हवा लगने से आपकी रूट्स बहुत वीक हो जाती है। तो बेस्ट है एक ऐसा हेयर ड्रायर जिसके अंदर कोल्ड एयर या कूल एयर का बटन हो, मतलब उसमें उसको हीटिंग ऑन ना करनी पड़े, लेकिन उसकी हवा का फोर्स ही इतना तेज हो कि आपके बाल अच्छे से सेट हो जाएं। बट ये हेयर ड्रायर होते हैं थोड़े से महंगे, तो मेरे हिसाब से आप हेयर ड्रायर पे जितना ज्यादा खर्च कर सकते हो कर लो, क्योंकि ये एक इन्वेस्टमेंट है और हेयर ड्रायर जनरली खराब भी नहीं होते, तो आपको 2-3 साल चल जाएंगे। या अगर आप थोड़ी सी कम पावर का हेयर ड्रायर ले रहे हो तो आप एक ट्रिक कर सकते हो कि उसे तब भी यूज तो करो कोल्ड सेटिंग पे ही, लेकिन आप अपने बाल नीचे झुका के फिर ब्लो ड्राई करोगे तो ग्रेविटी की वजह से आपके बाल खिंचेंगे, उसकी वजह से आपका स्टाइल बेटर बनेगा। हेयर ड्रायर में एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो उसका माउथ होता है वो गोल होता है, तो गोल एरिया से हवा उतनी अच्छे से नहीं निकलती। अगर उसके आगे एक नोजल साथ में मिल जाए तो वो बेटर है, क्योंकि वो रेक्टेंगुलर सी नोजल होगी तो सीधा सीधा आपके बालों पे हवा पड़ेगी और बाल बेटर स्टाइल होंगे। दूसरा hairstyling टूल है कंघी, कोम्ब, ब्रश। देखो अगर आपको अपने बालों में वॉल्यूम ऐड करनी है तो एक राउंड ब्रश यूज करो, जो बेसिकली होता है एक सिलेंडर होता है, पेंसिल की तरह दिखता है, उसके ऊपर टी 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 करके वो ब्रिसल्स लगे होते हैं, उसको आप यूज कर सकते हो। उसको यूज करने का तरीका जानना है तो मेरे को नीचे कमेंट्स में बताना, मैं hairstyle कैसे बनाना है उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। और अगर आपको अपने बालों में सिर्फ थोड़ा सा टेक्सचर ऐड करना है तो आप एक वाइड कोम्ब यूज कर सकते हो। अब कोम्ब का भी ये सीन है कि अगर आप एक अच्छी क्वालिटी की कोम्ब लोगे, स्पेशली अगर वुड वाली कोम्ब
ये मजबूर हैं पर आप नहीं।
ले लोगे, बैम्बू वुड ले लो या नीम वुड ले लो या कोई भी वुड चलेगा, वो बेटर है क्योंकि आपके बालों के साथ वुड स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी नहीं क्रिएट करता। I mean उससे उतना फर्क नहीं पड़ेगा, बट स्टिल अगर न्यू ले ही रहे हो और सिमिलर प्राइस है तो क्यों नहीं बेटर लो। अब मैंने आपको सारे प्रोडक्ट्स के बारे में बता दिया है और इन सब कैटेगरीज के हर बजट रेंज के प्रोडक्ट्स नीचे डिस्क्रिप्शन में होंगे, चाहे आपकी बजट 200 हो, 300 हो, 500 हो, 700, 1000 हो, कुछ भी हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में होंगे। लेकिन अगर आपकी बजट कुछ ज्यादा ही कम है ना और आप सिर्फ एक hairstyling प्रोडक्ट लेना चाहते हो तो मेरे हिसाब से 300 350 रुपए तक का एक वैक्स ले लो। प्लीज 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 70, 80, 100, 150 वाले hairstyling products मत लेना, उसमें इतने गंदे केमिकल्स होते हैं, आप hairstyle तो कर लोगे लेकिन आपके बाल बिल्कुल झड़ जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। तो thank you for watching this video. अब आ जाते हैं इस वीडियो के गिव अवे पे। 5000 लाइक्स कंप्लीट होते ही इस वीडियो पे मैं एक गिव अवे करूंगा 2000 रुपीस के ऑनलाइन शॉपिंग वाउचर का। डिटेल्स स्क्रीन पे है। Look your best, feel your best and be your best.